जनतंत्र टीवी के विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिलेश मिश्र और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष Adesh Gupta जी। आदेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आदेश जी, दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आप बनाए गए हैं। ये माना जाता है कि दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष का पद जो है वो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल रहता है, गुटबाजी रहती है। प्रदेश अध्यक्ष कोई भी हो लेकिन BJP अपने अलग अलग ढंग से चलती है। कुछ सेगमेंट पे अलग अलग नेताओं का नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा। तो क्या लगता है कि गुटबाजी रही? अब तो आप इतने दिन से देख रहे होंगे गठबंधन संगठन में।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी मैं समझता हूँ कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और सभी कार्यकर्ता बड़े मन से और बड़े दिल से पार्टी का काम करते हैं और मुझे ऐसा लगता नहीं, ये मीडिया परसेप्शन हो सकता है, लेकिन पार्टी कार्यकर्ता आधारित और पार्टी में कोई गुटबाजी नहीं। और जहाँ तक मैंने जो कार्यकर्ताओं से बात करने की है और उनके जो मन देखे, उनका जो व्यू देखा है, आज की तारीख में हर कार्यकर्ता पार्टी का एक समर्पित भाव से काम करता है और वो करना चाहता है, उसको हमें अधिक से अधिक काम में लगाने की ज़रूरत है।
आदेश जी, भारतीय जनता पार्टी जोर शोर से मुद्दा उठा रही है कि तेरह हजार करोड़ दिल्ली सरकार दे नहीं रही है, दे नहीं रही है। क्या वजह है? वो कह रहे हैं कि कोई ऐसी कोई बड़ी देनदारी है नहीं, आप उसको लेके धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या वो इतना बड़ा मुद्दा है?
देखिए, मुद्दा बहुत बड़ा है। दिल्ली सरकार जब से दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी मुख्यमंत्री बने हैं, वो हर साल दर साल निगम में वो चुनाव हार गए, निगम में भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, इसलिए वो निगम को डिमोरलाइज करने के लिए, निगम को काम नहीं करने के लिए वो हर वो काम कर रहे हैं जिससे फंड रोका जाए और निगम काम नहीं कर पाए। आप देखिए कि 2015 में जब वो मुख्यमंत्री बने थे, उस समय निगम को साढ़े सत्रह परसेंट ग्लोबल शेयर के रूप में दिया जाता था। इनकी सरकार ने आने के बाद उसको साढ़े बारह परसेंट अनाउंस किया और उसके बाद दस परसेंट कर दिया, एक बहुत बड़ी कटौती की। और इसके साथ साथ निगम को छः हेड हैं जो प्लान हेड का पैसा है, जैसे सफाई कर्मियों की सैलरी देने का कुछ पैसा, इसके साथ ही दिल्ली नगर निगम जो नालियां और जो बरसाती बनाते थे उसका पैसा, इसके साथ ही जे जे क्लस्टर में काम करने के लिए जो निगम को दिल्ली सरकार पैसा देती थी, दिल्ली नगर निगम द्वारा जो उनके क्षेत्र में आने वाली सड़कें और गलियां बनाने का जो पैसा था वो पैसा इन्होंने लैप्स किया, जीरो किया।
कम्युनिटी सेंटर बनाने के लिए जो दिल्ली सरकार के द्वारा फंड दिया जाता था, उस पैसे को इन्होंने जीरो किया। पार्कों के सुधार के लिए जो पैसा दिल्ली सरकार के द्वारा नगर निगम में पिछले जब से देश आज़ाद हुआ और नगर निगम बना तब से हर सरकार वो ये छः प्लान हेड के पैसे वो देते थे, जिसको केजरीवाल सरकार ने जीरो किया। अब आप ये बताइए, निगम कहीं ना कहीं, निगम तो दिल्ली की नागरिक सेवाएं देने वाला एजेंसी है, वो कोई किसी किसी काम के लिए पैसे तो देते लेते नहीं है। उनके पास तो रेवेन्यू का एक ही सोर्स है, वो है हाउस टैक्स। अब हाउस टैक्स में उतना पैसा नहीं आता है, बाकी जितनी ग्लोबल शेयर है और ग्रांटेड है वो सरकार के माध्यम से निगम के पास आती है, और उसमें उन्होंने भारी कटौती की है सिर्फ राजनीतिक विद्वेष की भावना से।
ठीक है, ठीक है आदेश जी, आपने माना कि ये बहुत तेरह हज़ार करोड़ बड़ी रकम है, बड़ा। मैं कहता हूँ आप धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, आप बैठे हैं, आप कोर्ट का रास्ता क्यों नहीं अपना लेते? कोर्ट से डायरेक्शन ले आइए, उनको पेमेंट देना पड़ेगा।
देखिए, इससे पहले अभी भी ऑलरेडी कोर्ट में केस पेंडिंग है और इससे पहले भी कोर्ट के ऑर्डर के द्वारा इन्होंने पैसा दिया था और आज भी वो केस चल रहा है। ये जो तेरह हज़ार करोड़ का मुद्दा है, इसमें हम ऑलरेडी कोर्ट में है। और दूसरी बात यह है कि हम आज ये कहते हैं दिल्ली सरकार से कि दो लाख हमारे दिल्ली नगर निगम के तीनों निगम के कर्मचारी हैं, उसमें डॉक्टर भी हैं, उसमें नर्सेज भी हैं, उसमें टीचर्स भी हैं, उसमें सफाई कर्मी भी हैं, उसमें हेल्थ वर्कर्स भी हैं। आखिर इन नौ महीने के कोरोना टाइम में उतने उन्होंने इतना अच्छा काम किया है और ऐसे टाइम में अगर उनको तीन तीन चार चार महीने की हम सैलरी नहीं दे पा दे पा रहे हैं और आप उसमें पैसा आपने हमेशा कटौती की और ऐसे संकट के क्रूशियल वक्त में भी आप पैसा कम दे रहे हैं, तो इससे उन लोगों को, उन लोगों के परिवार कैसे चलेंगे जो लोग रिटायर हो गए हैं, पेंशन जिनको मिलती है चार चार महीने से उनको पेंशन नहीं मिल रही।
बिल्कुल ठीक आपने कहा आदेश जी, मैं कह रहा हूँ आपसे कि जो बात आप कह रहे हैं, हमसे कह रहे हैं, जो बात आप धरने पे कह रहे हैं, यही बात आप कोर्ट में कह रहे हैं, तो कोर्ट डायरेक्शन क्यों नहीं दे दे रहा है? वो तो वही कह रही है, आम आदमी पार्टी कह रही है कि अब तो मामला कोर्ट में है, कोर्ट कह देगा हम दे देंगे। और पिछली सुनवाई में उनका यह भी कहना कि कोर्ट ने कोई गाइडलाइन नहीं दी, किसी भुगतान की बात नहीं कही।
बिल्कुल गलत कह रहे हैं। मेरे पास कोर्ट के ऑर्डर, कोर्ट के डायरेक्शन थे कि आप ये मामला जो दिल्ली फाइनेंस कमीशन और दिल्ली सरकार और निगम के बीच का, उस मामले को दिल्ली सरकार को ऑर्डर दिए इनके लोकल बॉडीज़ के डायरेक्टरों की, आप इस मामले को सुलटाइए और इस पर अमल कीजिए ताकि नगर निगम बेहतर तरीके से काम कर सके।
कुल मिलाकर दिल्ली सरकार और दिल्ली के मुख्यमंत्री की कोई मंशा नहीं है कि नगर निगम बेहतर तरीके से काम करे। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो डेंगू चिकनगुनिया जब निगम दिल्ली से समाप्त करता है तो उसका श्रेय लेने के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अपने घर के ड्राइंग रूम में बैठकर वो एक पॉट में पानी बदल के डेंगू चिकनगुनिया मैंने समाप्त किया, इसका श्रेय झूठा जरूर लेने की कोशिश करते हैं।
सर, ये कहा जाता है कि साउथ दिल्ली नगर निगम का किराया बाकी था नॉर्थ पे, आपने 2400 करोड़ रुपए था, उसकी बात आप नहीं करते हैं कि अगर दोनों नगर निगम एक दूसरे को दे दें तो शायद आपकी समस्या का, बहुत बड़ी समस्या का समाधान हो जाए। बजाय आपस में मामले को सुलझाने के आप नुक्ताचीनी करते रहते हैं, खोजते रहते हैं कि आम आदमी पार्टी की कोई कमी मिल जाए और हम उसके, उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन पर बैठ जाएं।
देखिए, बिल्कुल ये गलत आरोप है। जिस समय ट्राइफर्केशन हुआ था उस समय 2400 करोड़ रुपया जो साउथ कारपोरेशन ने नॉर्थ कारपोरेशन को देना था, ऐसा उन्होंने ट्राइफर्केशन के समय बात कही थी। मैं ये कहता हूँ, दिल्ली सरकार जिसने ट्राइफर्केशन किया था, आपने उसी समय ये बंटवारा क्यों नहीं किया, वो पेंडिंग क्यों रखा? जब ट्राइफर्केशन के समय लायबिलिटी या बनती थी तो उसी समय कराना था। और अभी पैसा ना तो साउथ के पास है, ना नॉर्थ के पास है, ना ईस्ट के पास है, तो इसमें तो दिल्ली सरकार जब तक फाइनेंशियल असिस्टेंस नहीं करती है तब तक निगम बेहतर तरीके से काम नहीं करता। और ये डीएफसी जो बना था, दिल्ली फाइनेंस कमीशन, वो इसीलिए बना था to regulate the financial crisis of corporation. वो दिल्ली सरकार काम नहीं कर रही उसके लिए। आप, आप जल बोर्ड को पचास हज़ार करोड़ रुपए का लोन दे देते हैं छः साल के अंदर और वो घाटे में जा रहा है। आप डीटीसी को लोन दे देते हैं पैंतीस हज़ार करोड़ का, वो भी घाटे में जा रहा है। अब नगर निगम भी तो लोगों के लिए काम करता है। दस हज़ार मीट्रिक टन कूड़ा डेली नगर निगम के कर्मचारी और गाड़ियों के द्वारा उठाया जाता है।
हम्म, नहीं, उनका कहना कि आपके कमिश्नर पत्र लिखते थे और वो बैलेंस शीट में लगातार था, आपने देखा होगा, और एकाएक उसको बैलेंस शीट से गायब कर दिया। भारतीय जनता पार्टी उस पर खामोश है, चौबीस सौ करोड़ रुपए उसे नहीं चाहिए।
नहीं, ऐसा है, देखिए क्या होता है, जब भी बजट पेश होता है कमिश्नर अपना प्रपोज बजट प्रपोज करता है, उस बजट को हाउस उसको बजट को वापस करता है। पिछली बार भी उन्होंने, कमिश्नर ने अपनी तरफ से इसको बैलेंस करने की कोशिश की थी, जीरो करने की कोशिश की, हमने दोबारा से उसको वापस किया कि नहीं हमें पैसा लेना है, जब भी साउथ के पास पैसा होगा तब वो पैसा देंगे।
अब देखिए, एक और भी आरोप लगता है कि केंद्र सरकार तमाम नगर निगमों को पैसा देती है, प्रति व्यक्ति चार सौ फोर एट्टी एट रुपीज़ दिल्ली को भी मिलना चाहिए था। इस हिसाब से उन्होंने कहा कि अगर 10 साल का लगा ले तो मोटा मोटे तौर पे बारह हज़ार करोड़ रुपए करीब केंद्र सरकार को, को दिल्ली नगर निगम को देना था, वो देते नहीं हैं। क्योंकि केंद्र में भी आपकी सरकार है, नगर निगम में भी आपका कब्जा, इसलिए आप केंद्र सरकार को टारगेट करने के बजाय आम आदमी पार्टी को टारगेट करते हैं। ठीक है, तेरह हज़ार करोड़ के लिए अगर आप मांग करते हैं तो बारह हज़ार करोड़ रुपए तो केंद्र सरकार से भी आपको लेना है, वो कब लेंगे?
देखिए देखिए मैं आपको बताऊँ, आज़ादी के बाद आज चौहत्तर साल हो गए, दिल्ली को कभी पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं मिला। दिल्ली एक यूटी स्टेटस का राज्य है जहाँ मुख्यमंत्री भी होता है, विधानसभा भी है और कारपोरेशन भी है। यहाँ चार सौ अट्ठासी रुपये जो पर कैपिटा अन्य राज्यों में दिया जाता है वो यहाँ कभी नहीं दिया गया। और इसलिए नहीं दिया गया कि दिल्ली के अंदर डीडीए काम करता है, दिल्ली के अंदर दिल्ली पुलिस काम करती है, कैंटोनमेंट बोर्ड है, एनडीएमसी है और बहुत सारी सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं जहां पर वो पैसा खर्च करते हैं। दिल्ली गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कारपोरेशन जो डीएमसी एक्ट जिसके अंतर्गत आता है। और जहां तक सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा नगर निगम को पैसा देने की बात है, इन्होंने इस बार भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमें सफाई मद में यूडी डिपार्टमेंट ने बहुत सारा पैसा दिया, जिससे हमने ऑटो खरीदे हैं, जिससे हमने सफाई इक्विपमेंट्स खरीदे हैं, जिससे हमने ये मशीनें खरीदी, वैक्यूम क्लीनर खरीदे।
ठीक है, लेकिन लेकिन अगर आदेश जी, अगर वो एक शुरू हो जाए जो आप गाजियाबाद नगर निगम को देते हैं, गुड़गांव नगर निगम को देते हैं, फरीदाबाद में देते हैं, तो यहाँ भी दे दे तो अच्छा ही होगा।
देखिए, जो स्टेट के निगम है वहाँ स्टेट गवर्नमेंट देती है पैसा, वहाँ सेंट्रल नहीं देती है।
अच्छा, कहा यह जाता है कि दिल्ली में तीन सरकारें चलती हैं, केंद्र सरकार, एनडीएम नगर निगम की आपकी सरकार और दिल्ली सरकार। लेकिन दिल्ली सरकार भी एलजी के माध्यम से BJP चलाती है। कहने के लिए बैठे हुए हैं मुख्यमंत्री, लेकिन सब एलजी के माध्यम से जो चीज़ वो जनहित में काम करना चाहते हैं, आप साहब अड़ंगा लगा के एलजी के माध्यम से रुकवा देते हैं।
देखिए, जो काम वो करना नहीं चाहते उस बात के लिए वो झूठ और बहानेबाजी का सहारा लेते हैं और ये उनकी पुरानी टैक्टिस है, पहले भी वो ऐसे काम कर चुके हैं।
ठीक है, पंद्रह साल से BJP का नगर निगम में कब्जा है अध्यक्ष जी। स्वच्छ भारत अभियान देश के प्रधानमंत्री का अभियान है। दिल्ली की गणना अगर गंदे शहरों में होती है, सूची में आता है, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? इसके लिए भी केजरीवाल जिम्मेदार।
नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, किसी भी राज्य सरकार को, निगम को पूरा सहयोग देना चाहिए। स्वच्छता के अभियान में जहां तक बात है, हमने पूरा अभियान को अच्छी तरह चलाया है। बहुत सारी यहाँ जो अभी मैं आपको, मैं भी मेयर था उस समय, स्वच्छ भारत अभियान का जो कैंपेन चला था, यहाँ पर बहुत सारी दिल्ली नगर निगम रेलवे लाइन के भी किनारे आपने देखा होगा, रे, रेलवे ने भी बहुत बड़ा स्वच्छता अभियान चलाया है। और जो जो उनके पॉइंट्स थे, चूँकि दिल्ली मल्टीप्लिसिटी ऑफ एजेंसीज हैं बहुत यहाँ पर, और इसलिए बहुत सारी काम करने में दिक्कतें हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये सब लोगों को, नागरिकों को, निगम को और दिल्ली सरकार की एजेंसी को मिलकर इस पर काम करने की ज़रूरत है, तभी हम दिल्ली को स्वच्छता के पैमाने पर हाई रैंकिंग में रख सकते हैं।
नहीं आदेश, जैसे पंद्रह वर्ष तो बहुत लंबा समय होता है और आप तो ये भी नहीं कह सकते कि केंद्र में किसी दूसरे की सरकार है, केंद्र में भी आपकी सरकार है, प्रदेश में दूसरे की होगी, लेकिन स्वच्छता में इतना दिल्ली जैसा प्रधानमंत्री के नाक के नीचे उसकी वो रैंकिंग तो किसी को अच्छी नहीं लगेगी।
बिल्कुल ठीक बात है। दस हज़ार मीट्रिक टन कूड़ा अगर दिल्ली में on an average per day उठाया जाता है और उसका निपटान सही तरीके से कहीं-कहीं होता है, कहीं नहीं हो पाता है। यहाँ पर बहुत सारे काम पाँच छः साल में प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार आई तब से शुरू किए। हमने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट लगाए जो कि पहले लगने चाहिए थे, वो अब लग पाए हैं। तो उसके कारण से भी बहुत सारी दिक्कतें रही हैं और मुझे ऐसा लगता है इन फ्यूचर हम और ज़्यादा अच्छा नगर निगम को बेहतर सफाई व्यवस्था दे पाएंगे।
आदेश जी, आपने वादा किया था कि 24 घंटे के अंदर सरकार बनने के एक माह के अंदर आप कूड़े जो है तीनों आपके जो ढेर हैं उनके लेवल को कम कर देंगे, खत्म कर देंगे। अभी तक जस का तस है, कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है।
देखिए, आज मेरे पास एक विदेश में रहने वाले सज्जन जो आज से छः महीने पहले वो आए थे और वो हमसे ये कह रहे थे, ये गाजीपुर नहीं, एक साल पहले वो ये कह रहे थे आपका जो भलस्वा है ये बहुत दिल्ली के लिए कलंक है कूड़े का, इसको आप लेवल को कम करिए। और आज मैं आपको, आज बाई चांस की बात है आपके साथ बैठे हैं, उन्होंने हमें इस बात के लिए अप्रिशिएट किया कि आपने भलस्वा लैंडफिल साइट की हाइट भी कम की है और वहाँ आप जाकर देखिए वहाँ लीचट, जो लीचट निकलता था जिसकी वजह से सॉइल में पॉल्यूशन होता था और वहाँ के लोग बीमार पड़ते थे, वो भारी मात्रा में कमी आई है। लगभग हमने वहाँ पर चालीस फीट से भी ज़्यादा उसकी हाइट को कम किया है, ट्रॉमलिंग मशीनें लगी हुई हैं और इन फ्यूचर हमारी योजना है कि हम एक साल के अंदर, डेढ़ साल के अंदर उसको बहुत अधिक हाइट कम करके उसको एक अच्छे स्पॉट के रूप में डेवलप करेंगे। और यही पोजीशन गाजीपुर लैंडफिल साइट की है और ये दोनों योजनाएं केंद्र सरकार के यूडी मिनिस्ट्री के सहयोग से वहाँ जो मशीनें लगी हैं और उसके माध्यम से वहाँ सेग्रीगेशन हो रहा है, सारी चीज़ें निकाल कर उनको जो वेस्ट है उसको कंपोस्ट बनाया जा रहा है या फिर जो ड्राई वेस्ट है उससे वेस्ट टू एनर्जी में ले, ले जाया जा रहा है, उससे बिजली बनाई जा रही है। ये, ये पिछले करीब अगर देखा जाए तो इतिहास उठाकर देखेंगे लगभग सत्तर सालों का ये भलस्वा का ये लैंडफिल साइट, इसकी जो हाइट हुई है वहाँ डालते रहे, पहले काम नहीं हुआ, अब इतने सालों का काम है पेंडिंग तो उसमें समय लगेगा, लेकिन मुझे लगता है कि इस दिशा की ओर हम बढ़ चुके हैं और हमने आईआईटी के विशेषज्ञों से भी राय ली है और पूरी तरह से उसको अच्छी तरह से स्पॉट को डेवलप करेंगे।
अध्यक्ष जी, आपने कहा था कि जब नगर निगम के चुनाव हो रहे थे, आपने कहा था कि एश्योर किया था जनता को कि किसी तरह के कोई नए टैक्स नहीं लगाए जाएंगे, और विपक्ष का आरोप है कि नाक घुमा के आपने पकड़ा है, करीब ग्यारह, ग्यारह ऐसे टैक्सेस हैं जो आपने जनता पे लगा दिए हैं।
पंद्रह सालों में एक भी बार दिल्ली नगर निगम ने कोई हाउस टैक्स नहीं बढ़ाया। रेवेन्यू कहाँ से लाएं? दिल्ली निगम के पास सिर्फ एक ही सोर्स है रेवेन्यू।
नहीं, तो फिर घोषणा पत्र में ये बात न कहते ना कि हम कोई टैक्स नहीं लेंगे।
नहीं नहीं, हाउस पंद्रह साल के अंदर हमने कोई हाउस टैक्स बढ़ाया नहीं है। कुछ कुछ जगह जहाँ पर कोई कॉमर्शियल या फिर जहाँ पर ऐसी बात होती है, रेजिडेंशियल क्षेत्र में तो हमने बढ़ाया नहीं, और पचास गज से नीचे मकानों का हाउस टैक्स बिल्कुल माफ़ कर दिया है।
नहीं, लेकिन कुछ टैक्स तो बढ़ाए ना, घुमा के नाक पकड़ी आपने, और आपने कहा था चुनाव में कि एकदम कोई, कोई टैक्स नहीं लेंगे, कोई टैक्स नहीं बढ़ाएंगे, कोई नया टैक्स नहीं लगेगा।
हमने हाउस टैक्स बढ़ाया नहीं, हमने पचास गज से नीचे के मकानों के हाउस टैक्स बिल्कुल माफ़ किए। ये कोई बड़ा छोटा कदम नहीं, बहुत बड़ा वॉल्यूम है।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि जैसे जिस तरह से दिल्ली के आसपास किसान का आंदोलन चल रहा है और किसान पूरे दिल्ली को घेरे बैठे हैं, कितना मुश्किल हो रहा है और सरकार के बीच जो बातचीत है किसानों की, गतिरोध खत्म क्यों नहीं हो रहा है?
देखिए, आप ये मानिए कि देश की आज़ादी के बाद पहली बार किसानों के बारे में संपूर्ण तरीके से किसी ने सोचा है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सोचा है। और मैं ये मानता हूँ कि अभी तक जिस जिन जिन लोगों की सरकारें रहीं, कांग्रेस की रही हो किसी ने, उन्होंने जब भी कांग्रेस किसानों की समस्या आई है तो उनको त्वरित निपटान किया होगा, टेम्परेरी समाधान किया है, चाहे वो उनके लोन की माफ़ी की योजना हो। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस अपने कार्यकाल में नब्बे करोड़ नब्बे हज़ार करोड़ से ज़्यादा लोगों को, नब्बे हज़ार करोड़ से ज़्यादा रुपया दस करोड़ से ज़्यादा किसानों के अकाउंट में किसान सम्मान निधि के माध्यम से पहुंचाया है। किसान किसान के लिए किसान क्रेडिट कार्ड, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, या फिर किसान को कैसे उनकी फसल के बारे में उनका अच्छा दाम मिले, वो स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को भी उन्होंने लागू किया है। आप देखिए, किसान के बारे में अगर परमानेंट सोल्यूशन निकालना है तो जो पुरानी ट्रेडिशन है उसको बदलना पड़ेगा। किसान और कृषि को मार्केट से जोड़ना पड़ेगा, और मार्केट से जोड़ेंगे तभी किसान और कृषि संपन्न होगी और किसान की इनकम डबल हो सकती है।
ठीक है, तो इसको किस तरह आप जोड़ना चाह रहे हैं? जिस तरह मार्केट से जोड़ दिया M T N L, B S N L को, आज B S N L, M T N L खत्म हो गया और वोडाफोन, हच, एयरटेल वो सब आ रहे हैं। किसानों को यही तो दिक्कत है। उनका कहना है कि अब अगर सरकार का नियंत्रण हटते ही निजी क्षेत्र में कैप्चर कर लेगा।
देखिए, एक बात एक बात मैं आपको बताऊं, आज से पचास साल, चालीस साल, तीस साल पहले दस बोरी सीमेंट लेने के लिए भी लोगों को कहीं एप्लीकेशन लगानी पड़ती थी, दस किलो चीनी के लिए भी राशनिंग होती थी। तो वो धीरे धीरे जहाँ जहाँ सरकारी तंत्र होगा, अब देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी की पॉलिसी है कि मैक्सिमम गवर्नेंस और मिनिमम गवर्नमेंट, अगर उस पॉलिसी को हम लाते हैं तो लोगों में, क्योंकि किसान सिर्फ किसान का विषय नहीं है, आज 32 करोड़ टन दूध पैदा होता है और लगभग एक अरब टन अनाज पैदा होता है भारत के किसान करते हैं। बहुत सारी अर्थव्यवस्था इस पे लगती है। अगर ये अर्थव्यवस्था आज कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होगी तो वैल्यू एडिशन होगा फसलों के साथ, जो परंपरागत फसलें नहीं होंगी, नई नई फसलें भी करेंगे, उससे किसान को ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो इसमें इन लोगों को क्या ऐतराज़?
उनको दिक्कत ये है, वो कह रहे हैं कि जब एमएसपी आप लागू करते हैं सरकारी क्षेत्र के लिए तो प्राइवेट क्षेत्र के लिए एमएसपी लागू करने में सरकार के हाथ पांव क्यों फूल रहे हैं? आप आश्वासन दे रहे हैं साहब, आप अध्यादेश में उसको ले आइए। दूसरा वो कह रहे हैं कि जब प्राइवेट मंडी आएंगी तो एपीएफसी की मंडियां खत्म हो जाएंगी और कुछ दिन बाद प्राइवेट मंडियों का आधिपत्य हो जाएगा, तो वो सरकार औने पौने दाम में खरीदेंगे। जो आज स्थिति में है किसान, इससे बद से बदतर स्थिति में हो जाएगा।
देखिए, देश में पचासी परसेंट किसान ऐसे हैं जो छोटे किसान हैं और उन किसानों के साथ बहुत लोग शोषण करते हैं। वो क्या शोषण करते हैं? किसान अपने फसल को लेके जब मंडी में जाता है तो उन मंडी के जो लोग होते हैं उन किसान से टैक्स भी लेते हैं, पैसा भी पूरा नहीं देंगे, उसको पूरी साल में जब जब पैसे की ज़रूरत होगी तो वो उनके सामने हाथ जोड़ेगा। और इस बिल में तीन दिन के अंदर पेमेंट की बात है और किसान अपनी मर्जी से अगर पास में ही अपने खेत के पास ही कोई व्यक्ति खरीदना चाहता है तो उसको बेच सकता है।
बिल्कुल ठीक। अध्यक्ष जी, आप बहुत जिम्मेदार आदमी हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, भारतीय जनता पार्टी के तमाम, जिसे कहा जाता है कि मदर ऑर्गेनाइजेशन की आप उपज है, एबीपी से लेकर अब तक। अगर मैं आपसे पूछूं कि एमएसपी को लेकर के जब किसान चाह रहा है कि आप लिखित दीजिए, तो सरकार के सामने दिक्कत क्या है उसको अध्यादेश में शामिल करने के?
देखिए, अभी तक जो भी वार्ताएं केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय कृषि मंत्री और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी और खुद गृह मंत्री जी ने भी वार्ता की है, छह चरणों की वार्ता हुई है, सातवें चरण की वार्ता चौदह दिसंबर को है। एक बार भी भारत सरकार ने किसानों के प्रति कोई भी नकारात्मक बात नहीं कही है, हमेशा सकारात्मक। उन्होंने एमएसपी की बात कही है, उस पर भी विचार करने की बात है, लिखित में देने की बात भी सरकार कह रही है। और इसके अलावा जो जो उनके भ्रम है या जो जो आशंकाएं हैं, उन आशंकाओं को किस तरह से निर्मूल किया जाए और किस तरह से उन उन आशंकाओं पर सरकार जवाबदार जवाबदेही तरीके से एक्शन लेगी, वो सारी बातें कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ आज पहली ऐसी सरकार है जो किसानों को इतने अच्छी तरीके से बात कर रही है, समझ रही है और उनका समाधान निकाल रही है।
मैं इसे अगर इसी तस्वीर को उल्टा करूं, उल्टा करूं, छह दौर की बातचीत में आप किसानों को समझा नहीं पाए, आप गृह मंत्री तक को हस्तक्षेप करना पड़ा, जो संकट मोचक माने जाते हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने भी समस्या का समाधान नहीं कर पाए। अब जब किसान अपनी मांगों पे अड़ा है तो आपके तमाम केंद्रीय मंत्री टीवी चैनलों पे दूसरे माध्यमों से कह रहे हैं कि हम चौपाल लगा के किसान की की उपलब्धियाँ सरकार क्या कर रही बताएंगे। दूसरा, आप ये भी कह रहे हैं कि साहब उन जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उसमें अलगाववादी आ गए हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग आ गया है, क्या ये सच्चाई है?
देखिए, जहाँ तक किसान बिल के बारे में सच्चाई बताने की बात है, ये केंद्रीय मंत्री के स्तर पे भी है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी, जो प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में किसानों के लिए काम किया है उसके बारे में और जो किसान बिल के बारे में हम बताने का जन जागरण अभियान चलाने का निश्चय किया और कर रहे हैं इसको। और इसके अलावा जो अलगाववादी की बात है, वो तो खुद ही आंदोलन में लोग इस तरह के डिमांड चार्टर दे रहे हैं कि उसमें आप ये अलगाववादी लोगों को रिहा कीजिए, शर्जील इमाम और इन लोगों को रिहा कीजिए, तो वो खुद ही कर रहे हैं प्रूफ। तो इसका अर्थ ये है कि किसान तो इनोसेंट है, किसान तो हमारे देश के अन्नदाता हैं। हो सकता है कि किसान की आड़ में कुछ स्वार्थी तत्व, कुछ इस तरह के लोग भी उसमें आ गए हों और वो अपने एजेंडा को चलाना चाहते हों, तो ऐसे में उनकी भी जिम्मेवारी है किसान नेताओं की भी कि ऐसे लोगों से अलग रहें और वास्तव में किसान तो किसानों के लिए तो सरकार करने के लिए तैयार है।
ठीक। आदेश, आपको क्या लगता है किसान कुछ ज़्यादा ही अड़ा है? पहले जिन मांगों पे बात कर रहा था, अब उसकी चार्टर ऑफ डिमांड बढ़ती जा रही है और वो यस या नो की जो बात करता है वो थोड़ा ज़्यादा सख्त है।
देखिए, ये जो कानून बनाया गया ये भी बड़ा सोच समझ के बनाया गया और इस कानून के बारे में भी पहले कांग्रेस भी कहती रही है, लेकिन अभी मुझे ऐसा लगता है, मुझे इसमें सकारात्मक बातें लगती हैं और किसान भी मानेंगे, सरकार भी उनकी मांग।
सर आप भी तो मानिए, आपने बिल बनाया था, आपने बिल बनाया, आपने कहा बिल बहुत अच्छा है, फिर छः राउंड की बातचीत में उसमें आपने कई संशोधन किए, तो कहीं तो कमी थी। अगर ये बातचीत पहले हो जाती तो जो स्थिति है वो तो बिगड़ती नहीं।
संशोधन की बात नहीं, बात यह है कि अगर कहीं भ्रम है तो भ्रम जरूर किसानों का समाप्त होना चाहिए। और जो अगर उन्हें लगता है कि इस इसमें ये प्रावधान में हमें परेशानी, भाई उन्होंने एक प्रावधान के एसडीएम कोर्ट में निपटारा हो सरकार की ओर से, तो उन्हें ऐसा लगा कि एसडीएम ने इसमें कोर्ट भी होना चाहिए, कुछ जुडिशली भी।
जनतंत्र टीवी से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे Adesh Gupta जी, जिन्होंने बहुत बेबाकी से अपनी तमाम बातें रखी, तमाम मुद्दों पर अपनी पार्टी की राय स्पष्ट की।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.